गजान नम्भूत गडाद शीवितं कापेत्यम्भू फल चार वक्यनं उमा सुतं सोक विनाशिकारिकं नामामि विगने स्वरिपाद बंगजं गुरूर ब्रम्मा गुरुर बेष्नु गुरूर देवो मैसुरा गुरूर साख्यात परंब्रम्मा तस्मै शी गुर्वे नमः नारायनम नमस्कृत्यम् नरांचे वनरोत्मं देविम् सरस्वतिम्भ्यासं ततो जैमुरीरेत सविद्वारन कूंछोड़कें आयो तेरे द्वार शिरी ब्रसेवाने की लाड़े ली जरा मेरी ओरे नियार कठा प्रारंबे होते हैं सोना हूँ बीरे अनुमान रामे लखने सिये जाने की सराकरों कल्यान सरप्रथम भगवान सी रादा किष्ण के चलन कम्रों प्रिनाम करके शिरी ब्यासी महराज सरस्वती देवी एवं सद्गुदेव के चैनों का ध्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पुजनों का अशिवार लेते हुए भगवान सी बांकी व्यारी मुर्ली मनोल लाव सी प बन व्यारी लाले की जैं कातिक महत्तम की जैं शिरी सुच्जी महराज कहते हैं कि रिशीवरों देवरिशी नारज जी से राजा प्रिथू ने पूछा वगवन अब किरपा करके यम पंचक धन तेरस की पूजा बिदी बताएए धन त्रोधसी को क्या करना चाहिए देवरि देवरिशी नारजी कहते हैं राजन कातिक क्रिष्ण पक्षी त्रोधसी को धन त्रोधसी मनाई जाती हैं इस दिन धनवंतरी वगवान की कुवेर वगवान की पूजा की जाती हैं त्रोधसी को सायकाल गाम के बार यम्राज को भी इस दिन दीपक जलाए जाते हैं अब वि इस तरह से कातिक के कृष्ण पक्ष त्रोदसी चटोदसी दीपावली भाईजा दूज गोवदन पूजा तक ये यम पंचक चलती हैं इसलिए नरक्षे डने वाले लोगों को तिल के तेल से जल में तिल डाल करके इतव इसनान करना चाहिए चटोदसी को चंद्र के उड़े में तेल में लक्षिमी का वास रहता है इस तरह से त्रोदसी चटोदसी जल में गंगा जल डाल करके जो इसनान करता हैं वो व्यक्ति यम पुरी को नहीं जाता अपामार्ग दूरवा चक्रमदन इनको डाल करके से उप से गुमा करके इसनान करता है उसके बाद में प्रातना करें है अपामार्ग अपामार्ग का जो पेड आता है जिसे चिचड़ा भी कहते हैं उसके पत्ते डाल करके इसनान करना या उसको जल में डूओ करके तब जल से इसनान करें अब प्रात्ना करें कि है पामार्ग बार बार गुमाने से आप पाप दूर करो इसके बार डक्षिन मुखो करके यम्राज का तर्पन करें यम्राज के दो रूप हैं धर्मराज का रूप रूप और यम्राज का रूप देवता पितर देवतीरत में तरपन करें पित्र तीत में पितर मान करकें तिल मिला करकें एक एक जप नाम करकें तीन तीन अंजली तरपन करना चाहिए यमाय, धर्मराजाय, मृत्वे, अंत्रकाय, बेबस्ताय, कालाय, सरभूट खेयाय, उडुम्बराय, डगनाय, नीलाय, परमेश्ने, ब्रिकोधराय, चित्राय, चित्वुपताय, फिर साम को इस तरह से प्रात्ना करके मनुवर्दीपदान करें ब्रह्मा, विष्णू, सेव, दुर्गा, इनके मंदरों में, अटारी में, चेतन, ग्रामदेबता, पुराना ब्रिक्ष, सवा, नदी, दीवार, बावली, गली, समीब कवन, खेत, इन इस्तानों में, चतोजशी को भी दीपदान करें ये, हतियार से मारे गए पितरों को, चतोजशी को दीपदान करने से अक्षहफल पराप्त होता है इसके वार में क्वाली कर्ने, बतूँओं को, सिब भक्तों को, तपस्यों को भूजन कलावें, तो सिब लोग की पराप्ती होती हैं ब्राम्मनों को दान पुन करे भूजन करावे तो यम लोग प्राप्त नहीं होता इसी प्रिकास से अमावश्या को भी प्रातेकाल इसनान करके देवता पित्रों की पूजा करे प्रिनाम करे साहिकाल के समय पित्रों में मन लगा करके पित्रों का स्राद करे अन्य से इस प्रिका से भोग लगा करके साम के समय घर में तुलसी इस्तान में ब्राम्मर, मित्र, देवता इनके इस्तानों में दीपक जलाना चाहिए चौराय पर समसान में नदी, परवत, गवसाला इनमें दीपडान करें फिर सोय लक्षमी को जगावें कि तुम जोती सरूप हो तुमी सूर चंदर विजली सौर नक्यतरिन की जोती की वी जोती हो हे दीप जोती तुमें नमस्कार है इसके बाद में इस्ती को चाहिए लक्षम को जगा में मंगल गान करें जैसे पत्विताइस्ती पती से पहले प्रात्यकाल जागती है बैसे लक्षमी भगवान विश्णों के जागने से बारे दिन पहले जागती हैं अमावस्षा के दिन वर्ष की परिच्छा के वास्ते कई जगों पर जुआ भी खेला जाता है इस दिन बारे महिना हाथ जीत का फैसला होता है जो लक्षमी अमावस्षा को दीपावाली करें पूर्ण मासी को गवसाला में करें वो लक्षमी को बरदान के वागी होते हैं लक्षमी माता का पूजा करें इस दिन जो हमारे पार्वती ने कीड़ा करी थी चौसर खेली थी इस वश्या को घर गर्मी गुमती है इसलिए पुर्सों को दूप दीपास से मकान की साफ सपाई रखनी चाहिए अनेक प्रकार से मकान को सुसोबित करें घर्मी सजावत करें पूजा पात करें नभी नवस्त दारन करें सम्मंदी वाई बंदू सब जो पूजनी हैं उनको जो हैं बोजन करावे अमावश्या की रात्रे में जिसके घर में अन्दकार रहता है लक्षमी त्याक काती है ददत आती है इसलिए यम पंचकों में धन तेरस से लेकर के भईया दूज तक घर में दीप माला होनी चाहिए लक्षमी का वास कराना चाहिए इस दिन जो है कई इस्तान पिascals में स्सक्राम शुब बजाकर के लक्षमी को बुलाती है और लक्षमी को संत काती है लक्षमी जी से केटी हैं तुमारी खुशी से है मातेस्वहरी आप हमारे घर में वास करो अधियर से Comics में जो है व्यूश्य बाक्षमी वास कहती है आगे बहित गोवण पूजा पर बली पूजन होता है मत्रा में या दूसरी जगह गोवदन बना करके पकवान अन्न सागपल से गोवदन की पूजा की जाती हैं क्योंकि गोवदन माराज ने ब्रिज की रक्षा करी थी भगवासी किसने गोवदन पूजित कराए इंद्र का विमान दूर किया था गोवदन वाले दिन भी गोवदन पूजा जो करता है पदिखिना करता है ब्रामनों को भोजन कराकर के बंदू समयत इस्नान करें गोवदन की भी पूजा करें तो इंद्रा देवताओं से पूजित हो जाता है और लक्षमी का वास उसके घर में हो जाता है फिर इसके बाद में बैलों की भी पूजा काते हैं हे ब्रसव तुम भी धर्म के इस रूपो हमारी पूजा को स्विकार करो इसके बाद ब्रामन अवन काते हैं पूजा पात काते हैं फिर इसके बाद में भाई या दूज के दिन यमराज का पूजन होता है उस दिन जो है यमराज की पूजा की जाती है यमराज और यम और यमना का उस दिन पूजन किया जाता है इस तरह यम और यमना का पूजन करने से भगवान सिरी यमराज की किरपा से समी पाप नस्त हो जाते हैं इस तरह से डंट तेरस के दिन सोना चानी तामा पीतल जारू ये बिसीश करके खरीदी जाती हैं डंट तेरस को पांच दीपक जरू जलाने चाहिए बैसे तेरे दीपक जलाएं तो जारा चाहें इनमें ब्रिक्ष के नीचे चोराई पर तुर्शी के नीचे पीपल के नीचे दक्षिंड साकून आलिप यमराज के नाम से इस तरह से डिपक जलाए जाते हैं जो इस पिकाह से घंत रो दशी को यमराज की पोजा काते हैं लक्ष्मी और धनमंतरी बगवान और कुवेर का पूजन काते हैं माता लक्ष्मी की किर्पारिस्टी हमेशा उनकी परवार पर रहती हैं भक्तों आज की कठा कई पर विश्वाम करते हैं आज आपको तांबुल निखाने हैं और कल आपको साग निखाना हैं हरी सब्जी बुलविंद्रा बन व्यारी लाल कीजें कथा सदा होती रहें सुना हूँ बीर हनुमान राम लकन सिय जान की सरा करों कल्यान सिया पते राम जै जै राम बुलो कातिक मात्तम कीजें जै जै श्री रादे जै जै श्री रादे जै जै श्री रादे जै जै श्री रादे